Friends, आज हम Present Continuous Tense के बारे में जानेंगे Present Continuous Tense का मतलब होता है चालू वरतमानकाल इसको पहचानने का नियम है कि जब भी संटेंस के अंत में रहा है रही है, रहा हूँ, रहे हैं, हो तो वो Present Continuous Tense का संटेंस कहलाता है जैसे रावल खा रहा है वे लोग खेल रहे हैं मेरे पिता जी पढ़ा रहे हैं मैं गा रहा हूँ चलिए इसको हम बनाने के structure को देखते हैं इसका structure है subject plus is a ram plus verb verb में ing plus object plus others अब हम यह जानेंगे कि i के साथ m और u के साथ r लगाते हैं और इनके अलावे singular number एक वचन अगर subject हो तो is और plural number बहु वचन subject हो तो r लगाएंगे चलिए अब हम sentences के द्वारा समझते हैं जैसे मैं खाना खा रहा हूँ तो इसमें मैं हो गया subject खा रहा हूँ हो गया verb और खाना हो गया object तो structure के हिसाब से हम इसमें मैं मतलब I subject हो गया और खा रहा हूँ मतलब eating हो गया और object हो गया food तो I am eating food वे लोग खेल रहे हैं they are playing राहूल पढ़ रहा है राहूल is reading राधा नाच रही है राधा is dancing मेरे पिता जी पढ़ा रहा है my father is teaching हम लोग आ रहे है we are coming मेरी माँ खाना पका रही है my mother is cooking food मैं बाजार जा रहा हूँ I am going to market friends अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चानल अब तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना thanks for watching